तो हम शनि की मार्गी स्थिति के बारे में अभी चर्चा कर रहे थे। 15 नवंबर से इसी साल अभी शनि कुंभ राशि में मार्गी होने जा रहे हैं। इनके इस मार्गी काल का जो प्रभाव है वृश्चिक लगन वालों को कैसा देखने को मिल सकता है, इसके बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। आपके चार्ट के हिसाब से देखा जाए तो आपके जो चार्ट में शनि है फोर्थ हाउस में अभी मार्गी होने वाले हैं पंद्रह नवंबर से, और शनि आपके चार्ट में तीसरे भाव के भी स्वामी हैं। फोर्थ हाउस में शनि के मार्गी होने से कितना ज़्यादा इफेक्ट आपकी लाइफ पर पड़ेगा और क्या-क्या आपकी चीज़ें हैं, कौन-कौन से आपके जो रिलेशंस हैं वो प्रभावित होंगे और इस मार्गी काल को आपको कैसे प्लान करना चाहिए। देखिए, सबसे पहले तो उन जातकों के लिए जिनका ऑलरेडी जन्म के समय का ही अगर शनि किसी का वक्री है चार्ट में, उन लोगों को यहाँ कोई ज़्यादा विशेष दिक्कत नहीं आने वाली। लेकिन सबसे ज़्यादा जो परेशानी है उन लोगों को हो सकती है जिनके चार्ट में शनि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्थिति में है या शनि काफ़ी ज़्यादा बली है या जिनके चार्ट में वक्री स्थिति में नहीं है। यहाँ पे नॉर्मली जो शनि है, वक्री शनि को हम काफ़ी ज़्यादा अच्छा मानते हैं क्योंकि वक्री शनि उतना ज़्यादा एक तो डिले नहीं करते और शनि मुख्य रूप से कर्मकारक ग्रह, कर्मकारक होने की वजह से अगर वक्री शनि है किसी का भी तो उनको बहुत ही ज़्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ता, जो कि नॉर्मल जिनका शनि काफ़ी स्ट्रांग होता है उनको करना पड़ता है उतना ज़्यादा। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा फर्क आ जाता है वक्री शनि और मार्गी शनि को अगर हम कंपेयर करेंगे, और यही स्थिति आपके चार्ट में भी लागू होगी। अब तो शनि आपके तीसरे भाव के स्वामी हैं और फोर्थ हाउस के भी स्वामी हैं। ऐसी कंडीशन में जब अब शनि 15 नवंबर से जब मार्गी होने जा रहे हैं, कुछ ऐसे काम जो अभी आप काफ़ी अच्छे से कर पा रहे हैं वहां अब कुछ रुकावटें आ सकती हैं या कुछ डिले हो सकते हैं या आपको खुद का एफर्ट वहां ज़्यादा लगाना पड़ेगा। जैसे सबसे पहले तो क्योंकि शनि तीसरे भाव के स्वामी, तीसरे भाव के स्वामी होने की वजह से आपकी कोई भी प्रकार की क्रिएटिविटी या आपकी खुद की कोई भी पर्सनल स्किल है तो उस मामले में आपको उस स्किल पे ज़्यादा से ज़्यादा जोर देना पड़ेगा अगर आप उस पर्टिकुलर क्षेत्र में काम कर रहे हैं। जैसे मान लो आप कम्युनिकेशन के फील्ड में काम कर रहे हैं या आप काफ़ी क्रिएटिव पर्सन हैं, आप अपनी क्रिएटिविटी के माध्यम से कोई भी अदर काम कर रहे हैं। शनि यहाँ पर थर्ड हाउस के स्वामी होकर फोर्थ हाउस में अभी मार्गी होंगे, इसलिए आपके अपने घर से रिलेटेड जितने भी काम हैं, जैसे कि आपको कोई प्रॉपर्टी का सौदा करना है, कोई घर खरीदना है या घर के लिए कोई और चीज़ आपको खरीदनी है या घर में आपको रिनोवेशन करवाना है या फैमिली के किसी मेंबर की कोई कोई बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी आपने खुद पर ली है उसको आपको पूरा करना है, ये सारे जितने भी फैमिली से रिलेटेड काम हैं या आपके भौतिक सुखों से रिलेटेड जितने भी काम हैं उनको अभी आप 15 नवंबर तक अवश्य पूरा कर लें। 15 नवंबर के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पर डिले देखने को मिलेगा और उसके बाद आप कोई भी अपनी प्लानिंग करेंगे किसी भी काम के लिए तो आपको थोड़ा ज़्यादा समय लग सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि आप ठीक समय तक या पर्याप्त समय आपको नहीं मिला तो आप वो डिसीजन समय पर ना ले पाएँ। यहाँ पे शनि की जो स्थिति है, अब अगर आपका कोई भी अदर प्लेनेट यहाँ बैठा हुआ होगा फोर्थ हाउस में तो उसका इफेक्ट भी आपको हालांकि देखना पड़ेगा।
शनि यहाँ आपके फोर्थ हाउस में अपने मूल त्रिकोण राशि में ही मार्गी होंगे। अब इनका अगर मार्गी पीरियड देखा जाए तो 15 नवंबर से तो ये मार्गी होने जा ही रहे हैं, लेकिन इनका जो लगभग गोचर है कुंभ राशि में, अगर हम गोचर को देखेंगे तो लगभग अगले साल मार्च एंड तक इनका गोचर यहीं रहेगा फोर्थ हाउस में ही। ऐसे में हमारे लिए ये जो पीरियड निकल के आ रहा है लगभग डेढ़ महीना इस साल का है और अगले साल के लगभग तीन महीने हैं। ये हमारे पास साढ़े चार महीने हैं अपने आप को बेहतर बनाने के लिए। तो ये साढ़े चार महीनों में थोड़ा सा आपके किसी किसी काम में डिले होगा और थोड़ा आपको ज़्यादा मेहनत भी करना पड़ेगा। तो अब ऐसा जो मार्गी शनि है वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक तो रेस्पॉन्सिबिलिटी देने वाला है, आपकी जो भी जिम्मेदारियां बनती हैं आपके प्रोफेशन के प्रति, आपके घर परिवार के प्रति या खुद के प्रति, उनसे आपको ठीक तरीके से शनि अवगत करवाने वाले हैं। यहाँ मेनली आपका अपने माता पिता के साथ कोई भी काम है, अगर आप कोई पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं या अपनी फैमिली के किसी मेंबर के साथ ही आपने अगर पार्टनरशिप किया है तो आप उन कामों पे अवश्य ध्यान दीजिएगा। ये समय अब आपको काफ़ी हार्डवर्क करने का है, इसलिए आप हार्डवर्क करने से पीछे बिल्कुल ना हटें। इसके साथ साथ आप ये कोशिश करिएगा कि हर काम की प्लानिंग आप अच्छे से करें और लगभग आपका हर काम समय पर बने। अगर आप काम को बहुत ज़्यादा डिले करेंगे, अगर आपका काम समय पर नहीं कर पाएंगे तो आपको और भी ज़्यादा यहाँ डिले होता जाएगा। थोड़ा सा अगर आपके चार्ट में शनि ज़्यादा मजबूत स्थिति में है तो ये फ्रस्ट्रेशन ला सकता है कभी-कभी, क्योंकि आप यहाँ वही सब एक्सपेक्ट कर रहे होंगे जैसे कि अभी आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं शनि के इस पीरियड में। तो बाद में जैसे जैसे शनि अपनी नॉर्मल स्थिति में आते जाएंगे वैसे वैसे एकदम आपकी जो लाइफ है ऐसा लगेगा जैसे थोड़ा रुक सी गई है या थोड़ा आपको ब्रेक सा लग गया है कहीं ना कहीं। तो ऐसे में आपको थोड़ा ज़्यादा डेडिकेशन और थोड़ा सा ज़्यादा अपना फोकस बढ़ाना पड़ेगा अपने किसी भी काम के प्रति। अब यहाँ आपका जो प्रोफेशन है या आपका जो कैरियर है वो भी बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट होगा, क्योंकि वैसे भी शनि कर्म कारक हैं और इनकी दृष्टि भी आपके टेंथ हाउस पे पड़ रही है। इसलिए आपको अपने जॉब वगैरह में कोई भी चेंज करना है, अपना वर्क प्लेस चेंज करना है, आपके ऊपर कोई लीगल मैटर वगैरह चल रहा है या कहीं ऐसी कंडीशन में आप फंसे हैं जहाँ पर आपके सामने बहुत ज़्यादा कंपटीशन आ रहा है या बहुत विपरीत कंडीशंस का आप सामना करते जा रहे हैं, तो उन कंडीशन से अब आपको निकलना पड़ेगा और आपको काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ना पड़ेगा। शनि आपके चार्ट में तीसरे भाव के स्वामी, तीसरे भाव के स्वामी होने की वजह से आप अगर तीसरे भाव से संबंधित किसी भी प्रकार का काम कर रहे हैं या थर्ड हाउस से संबंधित कोई भी ऐसी क्रिया है जिसको आप अपने प्रोफेशन में अपनाए हुए हैं, तो आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। थोड़ी सी भागदौड़ आपकी बढ़ सकती है, थोड़ी सी आपकी ट्रेवलिंग भी बढ़ सकती है और ये ट्रेवलिंग आपकी लॉन्ग डिस्टेंस भी हो सकती है या फिर शॉर्ट डिस्टेंस भी हो सकती है। इसके साथ साथ किसी भी जातक को अपने वर्क प्लेस में चेंज करना है, अपने जो ऑफिस में कुछ अगर बदलाव करने हैं, अगर आप कोई भी बिजनेस कर रहे हैं तो भी आपको अगर अपना सेटअप वगैरह चेंज करना है तो आपको अभी कर लेना है। उसके बाद हो सकता है कि आपको या तो डिले हो जाएगा या आपको डिसीजन लेने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाएगा या आप उतना अच्छे से शायद फोकस्ड ना रह सकेंगे। तो यहाँ शनि मेनली फोर्थ हाउस में जब मार्गी होंगे तो घर के प्रति भी आपकी उतनी ही ज़्यादा जिम्मेदारियों को बढ़ा देंगे जितना कि वो आपके प्रोफेशन के प्रति आपको सतर्क करेंगे।
इसलिए आपको यहाँ पर एक अच्छा बैलेंस भी बनाना पड़ेगा अपनी डोमेस्टिक लाइफ और अपनी प्रोफेशनल लाइफ में। तो यहाँ कुछ हद तक आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है फैमिली के प्रति, वो भी आपकी बढ़ने वाली है और वो जिम्मेदारियाँ आपको पूरी करनी ही पड़ेंगी। इसके अलावा शनि का अगर हम दृष्टियों के हिसाब से बात करेंगे तो इनकी दृष्टि आपके सिक्स्थ हाउस पे है। यहाँ से सिक्स्थ हाउस इनका नीच का घर है, इसलिए अगर आपके ऊपर कोई भी लीगल केस चल रहा है, कोई भी ऐसी कार्रवाई चल रही है, तो आप उसको कोशिश करिएगा कि वो लगभग 15 नवंबर से पहले पहले आप निपटा लें। या आपका किसी से कोई विवाद हो गया है, कोई लड़ाई झगड़ा हो गया है या कोई मुकदमेबाजी हो गई है, तो आप वहाँ थोड़ा सा सुलह कर लीजिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर आप अभी सुलह नहीं कर पाए या अभी अपने मैटर को नहीं निपटा पाए तो बाद में वो मैटर काफ़ी ज़्यादा लंबा खींच सकता है। इसके साथ साथ अगर आपने कोई पहले लोन लिया था और आपने उसकी रिपेमेंट अभी तक नहीं करी है या आप काफ़ी ज़्यादा डिले करते जा रहे बार बार, तो आपको वो रिपेमेंट अभी जल्दी ही कर लेनी चाहिए। बाद में हो सकता है कि आपको पैसे से संबंधित कुछ इश्यू आए या आप शायद उतना अच्छे से पेमेंट नहीं कर पाए समय पर, तो आपको कोई ना कोई व्यवधान यहाँ पे देखने को मिल ही सकता है। शनि की यहाँ दृष्टि पड़ रही है तो आप अपना रूटीन कितना अच्छे से मैनेज कर लेंगे, इसी के ऊपर आपका प्रोफेशन या आपका ओवरऑल जो काम है वो डिपेंड करेगा। क्योंकि तीसरी दृष्टि है ये, और तीसरी दृष्टि है तो यहाँ सिक्स्थ हाउस से रिलेटेड कामों में आपको ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा। अगर आप किसी भी प्रकार की ऐसी हेल्थ से रिलेटेड समस्या से अभी तक ग्रस्त थे जहां पर आपने कोई ट्रीटमेंट आपको लेना चाहिए था लेकिन आपने वो ट्रीटमेंट लिया नहीं, आप उसके लिए काफ़ी ज़्यादा डिले करते जा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा लेट करते जा रहे हैं और अपनी हेल्थ पे भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो अब आपको वो ट्रीटमेंट लेना ही पड़ेगा और आपको उसके लिए खर्चा भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपकी डेली रूटीन को लेके, अपनी डेली लाइफ को लेके या अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को लेके जो जो भी आपको खर्चे करने हैं वो आपको करने ही पड़ेंगे और उनकी कुछ एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपके ऊपर आ सकती है, जैसे कि आपके परिवार के किसी सदस्य की रिस्पॉन्सिबिलिटी है या आपके किसी भी पर्टिकुलर काम की एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको आपके बॉस दे सकते हैं। यहाँ से शनि की दृष्टि है टेंथ हाउस पे। जिन जातकों को भी अपना कैरियर चेंज करना है, कैरियर स्विच करना है, प्रमोशन के लिए देख रहे हैं, जॉब वगैरह चेंज करने के लिए देख रहे हैं, उनको अभी जल्दी जल्दी प्लानिंग कर लेनी चाहिए। अगर आप यहाँ से डिले करेंगे तो आपको और भी ज़्यादा यहाँ डिले होता जाएगा और बार बार आप जितना ज़्यादा डिले करेंगे उतना ही ज़्यादा आप सेटिस्फाइड नहीं रहेंगे बाद में आगे चल के। तो इससे आपके करियर पर बहुत गहरा इंपैक्ट पड़ सकता है। इसके साथ साथ ऐसा शनि आपको आपके प्रोफेशन के प्रति तो डेडिकेटेड बनाएगा ही बनाएगा, लेकिन आपको फोर्थ हाउस से रिलेटेड जितने भी काम हैं, आपके फैमिली से रिलेटेड जितने भी इश्यू हैं, उनमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा सीरियस बनाएगा। इसलिए एक घर में ऐसा माहौल आपको तैयार करना है जो आपके लिए काफ़ी कंफर्टेबल हो या आपके लिए बहुत ज़्यादा सपोर्टिव हो। अगर आप कंफर्टेबल तरीके से अपने वर्क प्लेस पे काम नहीं कर पा रहे हैं या आपको घर की चिंता सता रही है या घर के किसी काम की आपको चिंता सता रही है, तो ये आपके लिए कंफर्टेबल स्थिति नहीं कही जा सकती है। तो यहाँ पे आपको ये सब एनालाइज करना पड़ेगा और ये सब आपको अच्छे से प्लान करना पड़ेगा।
शनि की दृष्टि फिर आपके लगन पर भी पड़ रही है। लगन पर दृष्टि पड़ रही है तो आपको सेहत में उतार चढ़ाव आने के चांसेस बन सकते हैं या आप उतना परफेक्टली काम नहीं कर। यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश करनी है कि खुद को कितना ज़्यादा आप एक्टिव रख सकते हैं। यहाँ पर शनि की जो दसवीं दृष्टि है वो आपके लगन पर पड़ रही है। लगन पर दृष्टि पड़ने की वजह से आप आप खुद को कितना ज़्यादा एक्टिव रख पाएंगे, खुद को कितना ज़्यादा प्लानिंग के साथ रख पाएंगे। जितना अच्छे से आप प्लानिंग करेंगे उतना ही अच्छे से आपको यहाँ काम करना पड़ेगा, आपको काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहना पड़ेगा और अपने काम पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस भी करना पड़ेगा। इसके साथ साथ आप अपने किसी भी पर्टिकुलर जिम्मेदारी को निभाने के लिए कितने ज़्यादा डेडिकेटेड हैं ये भी आपको निर्धारित करना। अगर आप डेडिकेशन नहीं रखेंगे तो आपका कोई भी काम समय पर नहीं बनेगा और ये फिर आपको ज़्यादा परेशानी में डाल सकता है। तो यहाँ पे मेनली हम यही बोलना चाह रहे हैं कि जो शनि है अभी कुछ कामों में व्यवधान ला सकते हैं जिससे आप थोड़े अचंभित भी हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये लगभग आपके पास मार्च तक का समय, मार्च के बाद लगभग अगले साल शनि मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जहां पर वो आपके पांचवें भाव में प्रवेश करेंगे। ऐसे कंडीशन में मुख्य रूप से आपका डिसीजन लेने का तरीका, आपके सोचने समझने का तरीका काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होगा बाद में। तो आपको अभी लगभग मार्च तक, जब तक शनि का प्रवेश मीन राशि में नहीं होता है, तब तक आपको खुद के लिए ऐसी प्लानिंग करनी चाहिए।